Hey guys what's up, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का आज के study plan वाले video में। ये वीडियो बहुत ही अमेजिंग होने वाला है, आप लोगों को आपके सारे दुख के निवारण मिल जाएंगे। 90% बच्चों को सर जो है निवारण मिल जाएगा। अब सर आप लोगों ने क्या करना है, इस वीडियो को फॉलो करना है अच्छे से, और साथ साथ में जो भी आपको यहाँ पे प्लान बताया जाएगा आपको वो चार्ट जो है वो मिल सकता है कहाँ पे, हमारे टेलीग्राम चैनल पे। आप लोग जाइए टेलीग्राम पे और at the rate neeraj arora classes करके आप सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। And always remember I am because we are. तो हम सबको जो है साथ मिलकर चलना है इस घड़ी में और अच्छे से जो है अपने एग्जाम्स की प्रिपरेशन करनी है। भूल जाइए दुनियादारी में क्या चल रहा है, ये प्लान सुनिए और एंजॉय कीजिए। सो, हम लोग किन स्टूडेंट्स को एड्रेस करने वाले हैं सर? जो स्टूडेंट्स मई 2020 में एग्जाम्स देने वाले थे। इस video में पर्टिकुलरली हम उन बच्चों से बात करेंगे जो मई 2020 में एग्जाम्स देने वाले थे। जो फ्रेश एग्जाम्स वाले हैं नवंबर वाले, उनके लिए भी सर अलग से एक वीडियो आ जाएगा। तो सबसे पहली बात, या तो आप लोग इस कैटेगरी में थे, आप एक ग्रुप देने वाले थे मई 2020 में और आपने November 2020 में भी एक ग्रुप देने का फैसला किया है। ये फैसला कैसे करना है सर? इस फैसले के लिए मैंने आपको November 2020 के लिए मेंटोरशिप वीडियोस दी थी, उसमें मैंने आपको गाइडेंस दी थी कि कैसे आप जो है ये फैसला ले सकते हैं। दो ग्रुप दे रहे थे अगर आप मई 2020 में और आप November 2020 में दो ग्रुप दे रहे हैं, आप इसमें फॉलो कर सकते हैं। एक ग्रुप दे रहे थे आप मई 2020 में, लेकिन अब आपने कमर कस ली और आपने सोच लिया है कि साहब आप जो है इस बार बोथ ग्रुप देने वाले हैं November 2020 में। सबके लिए सर 100 दिन बचे हैं और कुछ कॉमन पॉइंट्स मैंने निकाले हैं रिवीजन वाइज, और साथ में आपको बताया जाएगा लास्ट में कि प्लान्स जो है मेरे को किसने दिए थे। तो सबसे पहले उन स्टूडेंट से बात कर लेते हैं सर जिन्होंने एक ग्रुप देना था मई 2020 में और November 2020 में भी वो एक ग्रुप प्लान कर रहे हैं। बहुत बढ़िया, आपने डिसीजन ले लिया, अब इस पर टिके रहिएगा। दोस्तों को देख के, टीचर्स की बातों में, कोचिंग इंस्टीट्यूट की बातों में, काउंसलर्स की बातों में मत आइएगा, क्योंकि कभी-कभी सर हमें पता होता है कि जूता कहाँ चुभ रहा है और किसी को नहीं पता होता है कि जूता कहाँ चुभ रहा है, तो सर हमें ही उसका जो है इलाज भी करना पड़ता है, राइट। चलिए, अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हैं video में तो आप वीडियो छोड़ के मत जाइएगा, पूरी देखिएगा। और एक काम करिएगा, नीचे टाइम स्टैम्प्स लगा दीजिएगा कि आ, कौन से स्टूडेंट्स जो हैं कहाँ पे देख सकते हैं। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो भाई लाइक कर दो। लाइक टारगेट रखते हैं इस वीडियो का कम से कम 2000 लाइक्स का। मुझे पूरी उम्मीद है कि सर आप लोग ये लाइक टारगेट जो है अचीव करा देंगे। चलिए, तो आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने साहब कम से कम जो लोग पहले एक ग्रुप दे रहे थे और अब भी एक ग्रुप का प्लान कर रहे हैं, आप लोगों ने सिर्फ और सिर्फ एक काम करना है गाइस, और वो काम पता क्या है? वो काम ये है कि सर आपने कम से कम 6 बार जो है वो रिवीजन करनी है। अगर आपकी कोई भी कोचिंग बची हुई है, अभी आप एक ग्रुप दे रहे थे, अभी भी एक ग्रुप दे रहे हैं, कोचिंग आपकी बची हुई, वैसे तो बड़ी अजीब सी बात है क्योंकि आपकी सारी कोचिंग्स कंप्लीट हो जानी चाहिए थी, बट अगर बची है तो सर उसको आप टेंथ अगस्त तक जो है कंप्लीट कर लीजिए, राइट। आपको कुल मिला के सर 84 डेज बचेंगे उसके बाद, और लास्ट 3 डेज हम लोग अकाउंट्स लेकर निकाल दें तो हमारे पास 81 डेज जो है वो बचने वाले हैं। ओके, रिवीजन 1 सर आप कैसे करेंगे, आप लोग 7 दिन लगाएंगे पर सब्जेक्ट और आप सर अपनी रिवीजन जो है वो कंप्लीट कर लेंगे। ओके गाइज, ये प्लान जो है ना एक अप्रॉक्सीमेट आइडिया है, आप इससे मिलते जुलते और प्लान्स बना सकते हैं अनडाउटेडली।
और उनको भी फॉलो कर सकते हैं। अपने घर की कंडीशन, अपने पढ़ने के समय, अपने तैयारी, अपनी रिवीजन, अपनी कोचिंग के हिसाब से आप अपने प्लान्स भी जो है वो बना सकते हैं। ओके, ये एक फ्रेमवर्क आपको मिल जाएगा। सेवन डेज पर सब्जेक्ट यानी अट्ठाईस दिन आपको लगेंगे। यहाँ मैंने बता भी दिया कि सर चार सब्जेक्ट जो है आपने कौन कौन से दिन में जो है वो कंप्लीट कर लेने हैं। तीन दिन आपके पास एक्स्ट्रा बचेंगे तो जो भी चीज़ें आपकी अनकवर्ड रह गई होंगी उनको आप कवर कर लेंगे यहाँ पे। रिवीजन टू सर हम लोग करने वाले हैं फाइव डेज पर सब्जेक्ट बीस दिन में, revision three three days per subject बारह दिन में, और जो दो दिन यहाँ पे हम एक्स्ट्रा आपको दे रहे हैं वो सर फिर से कोई अनकवर्ड पोर्शन हो तो उसमें आप कवर कर सकते हैं। रिवीजन फोर ढाई दिन पर सब्जेक्ट, रिवीजन फाइव डेढ़ दिन पर सब्जेक्ट, और उसके बाद सर तीन दिन के लिए आप लोग जो है सिर्फ अकाउंट्स पढ़ेंगे। रिवीजन सिक्स में आप लोग वन पॉइंट फाइव डे जो है बिफोर एग्जाम जो आपको समय मिलता है वो आप लगाएंगे। यानी जो पहले एक ग्रुप दे रहे थे अब भी एक ग्रुप दे रहे हैं सर, उनके लिए छः रिवीजन पॉसिबल है। और छः रिवीजन के बाद भी अगर बच्चा फेल हो रहा है तो मैं यही बोलूँगा सर, या तो बच्चे को पता ही नहीं कोर्स में क्या है, या तो सर कहीं ना कहीं जो है कुछ ना कुछ लक बोल लो, ह्यूमन एरर बोल लो, जो भी आप बोलना चाहोगे। तो छः रिवीजन के बाद बच्चा फेल नहीं होना चाहिए किसी भी हाल में, राइट। चलिए, आई होप गाइज आपको ये वाला प्लान पसंद आया। अब इसके बाद सेकंड प्लान पे चलते हैं। जिन लोगों ने बोथ ग्रुप देने थे मई 2020 में, अभी भी बोथ ग्रुप देने हैं, उनके लिए सर कम से कम पाँच बार की रिवीजन जो होनी चाहिए। अगर सर आपकी कोई कोचिंग है प्लीज़ उसे पाँच अगस्त तक खत्म कर दीजिए। अगेन अगर आपके मई 2020 में एग्जाम्स थे तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने मई 2020 तक की तो कोचिंग सर सारी कंप्लीट कर ही ली होंगी। बाई चांस नहीं करी थी तो सर आप खत्म कर लीजिएगा पाँच अगस्त के बाद। उसके बाद आपके पास जो है एटी एट डेज बचेंगे। लास्ट के थ्री डेज फिर से अकाउंट्स के लिए निकाल देते हैं तो एटी फाइव डेज बचेंगे। पहली रिवीजन सर आप लोग फोर डेज पर सब्जेक्ट के हिसाब से करेंगे, second revision third three days per subject के हिसाब से, और थर्ड रिवीजन जो है वो टू डेज पर सब्जेक्ट के हिसाब से करेंगे, और रिवीजन नंबर फोर जो है वो आप one point five days per subject के हिसाब से करेंगे। और इसके बाद सर आप लोगों के पास जो भी एक्स्ट्रा टाइम बचेगा उसमें आप चीज़ें कवर कर सकते हैं। यहाँ पे सर हमारे पास आ गया अकाउंट्स एंड then आपकी लास्ट रिवीजन जो है वो बिफोर एग्जाम्स। देन उसके बाद सर study plan की बात करते हैं उन बच्चों के लिए जिन्होंने सर ग्रुप वन देना था मई 2020 में, अब सर ग्रुप टू की तरफ भी वो चल पड़े हैं। कॉन्फिडेंस है सर उन लोगों के अंदर, अगर कॉन्फिडेंस है तभी ऐसे काम कीजिएगा, अगर कॉन्फिडेंस नहीं है तो मत कीजिएगा। देखिए मैं हर बार बोलता हूँ कि सर एक होता है कॉन्फिडेंस जोन, एक होता है कंफर्ट जोन। आप अपने कंफर्ट जोन में मत रहिए, आपने कॉन्फिडेंस जोन में रहिए। कंफर्ट जोन में तो ये हो गया कोई बात नहीं भाई, तेरा भाई पेपर कब देगा, अरे दे देगा, अगली बार दे देगा। कुंभ का मेला थोड़ा ना है जो सात साल में एक बार आता है, हर छह महीने में आता है तो कभी भी दे देगा। नहीं, this is comfort zone which is wrong. आप अपने कॉन्फिडेंस जोन में आइए कि सर अब मैं ग्रुप वन अगर प्रिपेयर कर रहा हूँ तो I am quite confident कि सर ग्रुप वन तो मैं निकाल के ही मानूंगा, राइट। तो आप लोगों को सब मिनिमम चार रिवीजन करने को मिलेंगी। आप लोग अपनी बीस अगस्त तक जितनी भी आपकी सेकंड ग्रुप की कोचिंग है प्लीज़ उसे कंप्लीट करने की कोशिश कीजिए। साथ साथ ही आप क्या करते रहिए, ग्रुप वन के जैसे ही टाइम मिले ग्रुप वन की कुछ चीज़ें रिवाइज करते रहिए। नोट्स बनाने आपको बहुत ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट नोट्स बनाइए, एक्रोनिम्स बनाइए। इस पीरियड के दौरान जो है अपने रजिस्टर्स वगैरह तैयार करते रहिए, जिससे आपको सर आगे रिविजन करने में मदद मिलेगी। देन उसके बाद नंबर ऑफ डेज आपके पास बच जाएंगे 73 माइनस थ्री अकाउंट्स के लिए 70 दिन। अब इस 70 दिन को हमने कैसे बांटा है, four days per subject, three days per subject, one point five day per subject, और चौथी रिवीजन जो है वो जस्ट बिफोर एग्जाम आप लोगों को करनी है, राइट। तो ये हो गए सर हमारे तीनों कैटेगरी के स्टूडेंट्स जिनको सर रिवीजन जो है वो मैंने बता दिया कैसे करना है। कुछ कॉमन पॉइंट्स की बात कर लेते हैं कि सर कॉमन पॉइंट्स क्या है हमारे पास। तो सुनिए मेरी बात, जितने भी जितने भी स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं सर एक बात ध्यान रखें सर, आप लोग टाइम टेबल बना के सोना शुरू करो, और जब तक आपके टारगेट्स कंप्लीट ना हो जाएं जो आपके टारगेट थे दिन के, प्लीज़ सोए ना।
प्लीज़ सोए ना। ये नहीं है सर कि आपने टाइम टेबल तो बनाया था दस दिन में कंप्लीट करूंगा और सर हो गए उसको सौ दिन, ऐसे काम नहीं चलेगा। आपको सर पूरी कोशिश करनी है जो भी आपने टाइम टेबल बनाया था उसे आप अचीव करें, राइट। टाइम टेबल बनाएं, उसको फॉलो करें, नहीं फॉलो होता अगले दिन फिर बनाएं, फिर फॉलो करने की कोशिश करें, नहीं फॉलो होता फिर बनाएं, फिर फॉलो करने की कोशिश करें। टाइम टेबल बनाना ना छोड़ें और अपनी फॉलो करने की जद्दोजहद जो है उसमें करते रहें, ओके। साथ साथ में जब भी आप टाइम टेबल बनाएं अपने टॉपिक्स भी लिखें कि आपने क्या कवर करने हैं। याद रखें, failing to plan is a plan to fail. अगर आप सर प्लानिंग ही नहीं करेंगे ढंग से तो अल्टीमेटली सर आप एक प्लान बना रहे हैं फेल होने का, right. Failing to plan is a plan to fail. So please आप ज़रूर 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 प्लान बनाएं ताकि सर आप लोग ऑटो प्लान ना बना बैठे फेल होने का। आइए देन उसके बाद रिवीजन वन में सर आपने कुछ बातें ध्यान रखनी है। आरटीपी को सर आपने साथ में कवर करना है, इवन आपके पास जो एमटीपीज है उनको भी कवर करें। हर क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करें, थोड़ी स्पीड ज़्यादा रखें। फिर उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क कर लीजिए, कैटेगरी में डिवाइड कर दीजिए, A category, B category, C category. Where A category means आएगा आएगा आएगा, यानी ए कैटेगरी वाले जो क्वेश्चन है वो त्रिवेदी क्वेश्चन है, क्योंकि सब मर जाएंगे, सिर्फ कौन बच जाएगा बेटा, त्रिवेदी बच जाएगा, ओके। देन उसके बाद नोट्स अपने साथ साथ बनाएं, एक्रोनिम में साथ साथ बनाएं, हर सब्जेक्ट के लिए एक नोटबुक अलग से बनाएं। ऐसा ना करें भाई साहब एक ही नोटबुक में आपने रायता फैला दिया कि भाई सारे सब्जेक्ट इसमें पढ़ रहा हूँ, फिर आप एग्जाम के एक दिन पहले जो है वो लुक्का छुपी खेल रहे हो कि अच्छा ये क्वेश्चन कहाँ किया था, एटसेट्रा एटसेट्रा। देन उसके बाद फॉर्मूलाज बनाएं सर प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स के लिए। प्लीज़ अपनी एक फॉर्मूला बुक जिसे मैं बोलता हूँ कॉन्सेप्ट रजिस्टर, वो ज़रूर तैयार करें। कॉन्सेप्ट रजिस्टर neeraj arora के नाम से आप लोग अगर यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो आपको कॉन्सेप्ट रजिस्टर का कॉन्सेप्ट भी समझ आ जाएगा। रिवीजन टू करते समय आप लोग क्या करेंगे, आप सिर्फ ए और बी कैटेगरी वाले क्वेश्चन करेंगे, सी टाइप वालों को गो थ्रू कर लेंगे, कोई कॉन्सेप्ट मिस हो गया तो सर उसको आप लोग जो है नोट डाउन कर लेंगे, ओके। देन उसके बाद वही कॉन्सेप्ट जो मिस हो गए थे उनको सर अपने नोटबुक में भी जो है आप लिख सकते हैं, अपने कॉन्सेप्ट रजिस्टर में भी आप जो है आप लिख सकते हैं। देन थर्ड रिवीजन में जब आप आएंगे सर आपने सिर्फ ए टाइप ऑफ क्वेश्चंस पे ध्यान देना है और बाकी कोई एडजस्टमेंट जो इंपॉर्टेंट थी बी और C category type of question में उन पे आपने ध्यान देना है। देन उसके बाद रिवीजन फोर में आपने सिर्फ और सिर्फ कॉन्सेप्ट्स रिवाइज करने हैं, विजुअलाइज करना है कॉन्सेप्ट्स को और फेथ रखना है कि एग्जाम में याद आ जाएगा। रिवीजन फोर ऑनवर्ड्स आप लोगों ने यही काम जो है वो करना है। अब बात करते हैं सर इस पूरे प्लान के क्रेडिट्स को। तो श्रेया नायक ये सर हमारे एक स्टूडेंट है बैंगलोर से, और श्रेया को जाता है इस पूरे प्लान का, पूरी की पूरी चीज़ों का क्रेडिट। उन्होंने बहुत अच्छे से जो है सारे स्टूडेंट्स को स्टडी करके ये अपना प्लान बना के दिया। तो आप श्रेया को ज़रूर कमेंट बॉक्स में थैंक यू बोल दीजिएगा, राइट। ऐसी भाई और भी बहुत सारी वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लाता रहूंगा। जब तक आपके एग्जाम्स नहीं हो जाते तब तक आपके साथ रहूंगा। इवन एग्जाम्स के बाद भी हम लोग सर साथ रहते हैं, अपना रिश्ता सर एलआईसी की तरह है, एग्जाम्स के साथ भी और एग्जाम्स के बाद भी, राइट। और चिंता मत करिए सर, बिल्कुल चिंता मत करिए, आप बस जितना पढ़ सकते हैं उतना पढ़िए। आप ये मत सोचिए कि जगह नहीं है, आप ये मत सोचिए कि समय नहीं है। मैं कह रहा हूँ आप जितना पढ़ सकते हैं उतना पढ़िए। और कल एक भाई बोल रहा था सर आपके अंदर इंसानियत नहीं बची है, आप एम्पैथी शो नहीं कर रहे हो स्टूडेंट्स की तरफ, आपको क्या पता स्टूडेंट्स को क्या प्रॉब्लम आ रही है। शायद मुझसे अच्छी तरह कोई नहीं जानता स्टूडेंट्स को क्या प्रॉब्लम आ रही है, राइट। और मैं समझ सकता हूं सर, क्योंकि मैं दिन रात स्टूडेंट से मैं जितना कम्युनिकेट करता हूं उतना शायद कोई भी नहीं करता होगा। बस मैं ये कहना चाहता हूं भाई प्रॉब्लम आ रही है, हमें सर प्रॉब्लम के साथ हम कितना आउटपुट दे सकते हैं हमें वो देखना है। हमें प्रॉब्लम के साथ हम लोग कितना आउटपुट निकाल सकते हैं, कितना सक्सेसफुल हो सकते हैं, हमें वो देखना है। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप ये चीज़ें देखेंगे और सर आगे बढ़ेंगे धीरे धीरे, चाहे रेंग रेंग के ही सही हम लोग आगे बढ़ेंगे सर।
हम आगे बढ़ते रहेंगे, क्योंकि रुक गए तो सर जी पक्का है कि आप रुक गए, आप खत्म हो। एक बार मैंने बहुत पुरानी वीडियो में बोला था, even if you are going through hell keep on moving, एक दिन आएगा हेल भी गुजर जाएगा, लेकिन अगर आप रुक गए तो आप हेल में ही रह जाएंगे साहब, राइट। तो कीप मूविंग, बोलते हैं ना चलते का चलती का नाम गाड़ी, तो सर हमें बस उसी की तरह जो है चलते रहना चाहिए, और अगर हम रुक गए तो सर खात्मा पक्का है, राइट। आई होप गाइज आप लोगों ने study plan एंजॉय किया। प्लीज़ इसको सबके साथ शेयर कर दीजिए, जितने भी आप व्हाट्सएप में, TELEGRAM GROUP वगैरह में हैं और आपके नोन है अगर कोई सीए स्टूडेंट्स, तो उनके साथ शेयर कर दीजिए। देखिए आपको एक मैंने फ्रेमवर्क दे दिया, इस फ्रेमवर्क में आप जैसा मर्जी प्लान बनाइए, आपकी मर्जी है, लेकिन प्लान बनाइए। और मिनिमम आप याद रखिए कि चार रिवीजन तो कम से कम हम लोग यहाँ से करके जाने वाले हैं, चार रिवीजन मिनिमम है, ओके। चलिए साहब, thank you very much, stay connected, stay ahead, जय हिंद। और हाँ, सीखते रहें, क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद। और मस्त रहें, व्यस्त रहें, ध्यान रखें अपना भी, अपने पेरेंट्स का भी, अपनी physical health as well as mental health का पूरा ध्यान रखें। Tension लेने की कोई जरूरत नहीं है, बस हार नहीं माननी है जिंदगी में कभी भी, ये बात याद रखिएगा, सॉल्यूशन ओरिएंटेड रहने का है। Okay, God bless you, take care.